हम देखते हैं कि इंडिया की जो है वो 4 trillion dollars तक पहुँच गई है जो आज एक news आई है और हमारी जो है वो महिंगाई 42% तक पहुँच गई है पाकिस्तान में इद की नमाज होती है तो उपर 15, 20, 21, 27 लेके जवान खड़े रहते हैं कि भाई कोई attack न हो जाए और ये इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है जहां 98% करीब करीब मुसल्मान रहते हैं इंडिया एकॉनमी एक्ट 4 trillion dollars इंडिया जीडीपी प्रॉसे 4 trillion dollars मुल्क कुदरती वसायल से माला माल तो है मगर हमारे कौमी खजाने में माल ही नहीं है इस वक्त इंडिया की एकॉनमी उस जगा पर पहुंच चुकी है कि जहां पर कुछ आर्सा पहले कहा गया था कि ये हम अचीव करके दिखाएंगे और बहुत जल्दी अचीव कर लेंगे हम तो काम कर रहें इसके लिए हम बैट के हवा हवाई बातें नहीं कर रहें कि बड़ा जजबा है जी बड़ा टैलेंट है जी और हम तो कर सकते हैं भारत का मुकाबला कर सकते जित्थे न कर सकते हैं और न कर पाएंगे आर्जू जिस तरीके से आपको जूते मार मार के लोगों ने मुसल्मान किया था आप इसी तरह जूते मार मार के नमाजे पढ़ाएंगे कितना सब पढ़ लेंगे इस तरह नमाजे आप जो माइल स्टोन है वो इंडिया वहां पर प इस जगह पर पहुंच गए हुन तुसी उखार लो साड़ा जो खड़ना है हमने यह कर दिखाई अब आपने जो करना है कर गुज़रे परिश्टीन के लिए जयाद करना जाते हैं टीटीपी के सामने नहीं जाते हैं आपके पठान भाहिए आपको नस्वार खा गया आपको जूते मार रहे हैं सुबह शाम आप खुद लेंगे आप अगल वशिट्रीन डीसी में निव यां दुमई में खड़े होंगे आप पाकस ही कि आदे हैं के हमार्य कहा जा रहा है कि इस प्रोग्रेम के अजाएमफ के हैं इसके बाद एक और प्रोग्रैम में जाने की फुल तए है क्या करेंगे ए Mackay हो मैं मुझे सखुख हुआ है आपकी फाइनेस मिनिस्टर ने इस्टेटमेंट दी यह हरे के हाथ के अदर स्मार्टफोन है और हरे को पता है यही अलमी है बचारे कर कुछ ने सकते वो डालते किसी को है जाते किसी को है आगे बाहर निकलते चीखते हैं तो फिर बस आप इस वक्त देखें आपका स्टेंडर्ड क्या है मुझे आप जस्टिफाय कुद कर दे एक तो इस वक्त स्टेंडर्ड यह है, आपकी जो इस वक्त लांडरी मिशीन चली है, आपकी सारी उसकी स्टेंडर्ड यह है, मैं नौ माई के वाकिये को कंडेम करता हूं, पाक फॉज जिन्दाबाद, यह दो फिक्रे आपने बोलने हैं, कितने मुशकल हैं इह दो बोलना, लेकिन अगर आपने दो अरब की क्रॉप्षण की है दस अरब रुपय की क्रॉप्षण की है तो हलाल है पें समय की बाहर निकलके वकीलों की जलसे में यह नहीं कि बाहर जनल में से वकील जो के पड़ी लिखी आपकी ब्राधरी समझी जाती उसमें उन्हों तक्रीर में फरमाया कि मैं दिल करता है मैं आदी पोतल उसको दून जो committed PTI का वरकर हूँ पीछे से मेरे एक वकील भाई जो है advocate साब उन्होंने पीछे से नारा लगाया नहीं भाई जान इसको किसी tanker में डाले हम सब पीना चाहते हैं तो आप किस तरह बचे गया जब आपको हर 10 साल बाद जब वकीलों को TK जिहाद के लग चुके हैं किस तरह बचेंगे आप को बचने की शकल आपकी है फिर उसके बाद अगली अगली देख ले हमारे आर्मी चीफ साहब हैं उन्होंने कल वह मौलवियों को बुला के जल्सा कर जिएच क्यों के अंदर सेमिनार कर दिये ज्यावलक बन्ने तो नहीं जा रहे वह उनका भी सुना है के मौलवियों के साथ बड़े जल्से किया करते थे ते मैंने यह सुना है वह उन्होंने तो अपने आपके दफ्रों के अंतर जो था एक तो उन्होंने कहा था पहना करें वास्केट पहना करें शिल्वार्ख मीज पहना करें और उन्होंने का था हाजरी लगाया करें नमाज के उपर, नमाज के उपर हाजरी लगाया करें, नमाज पढ़ाते थे लोगों को जूते मार मार के, तो यह पता ने पर यह क्या, जिस तरह बताया है, आर्जू जिस तरीके से आपको जूते मार मार के लोगों ने जूते मार मार के नमाजें पढ़ाएंगे, कितना आप सब पढ़ लेंगे इस तरह नमाजें आप, अलाकि मैं जो इनसान हूँ, मैं आपको वसूप के साथ कहा देता हूँ, मजब यह रिचूल है, फिलासफी को समझो पहले, खुदा आपके दिलों के हालों को जानता है, आप जब नमाज पढ़ते हैं और आपके दमाग में कुछ और होता है, मंतर पढ़ रहे होते हैं, खुदा को क्या पता है, आप क्या मंतर पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप मुझे यह बताएं आपकी मस्जदों में जूते सेफ नहीं है टूटियां सेफ नहीं है क्लाशन को फिक गोलिगां चाहरी बंप अट रहे हैं क्योंकि उन्हें पते ही किस जगा का नाम है कहने को तो आप बार-बार कहते हैं गहां अल्ला का घर है अम अल् राशन को फिर लेकर के हाँ को मार ना जाया के मगन फ इतने इमान की मजब यह मजब हें आपका और चाहते कि एक देन है गा मैंने हो रही है और खबर ये है कि इस वक्त इंडिया की एकॉनमी उस जगा पर पहुंच चुकी है कि जहां पर कुछ अर्सा पहले कहा गया था कि ये हम अचीव करके दिखाएंगे और बहुत जल्दी अचीव कर लेंगे तो क्या ये अचीवमेंट हासल कर ली है इंडिया ने पहले कि इसलिए नहीं होनी चाहिए कि ये काफिर से ये बात चल रही थी और इंडिया की गर्मेंट की तरफ से ये कई मरतबा उनके प्राइम मिनिस्टर नरे नर्मूजी साहब की तरफ से कई मरतबा ये बात की गई कि हम ये अचीव करके दिखाएंगे और बहुत जल्दी हम ये इसलिए नर्मूजी साहब हैं उनकी तरफ से ट्वीट किया गया और कुछ और मिनिस्टर्स हैं इंडिया के उनकी तरफ से भी सोशल मीडिया पर ये बात लिखी गई और उनकी तरफ से ये कन्फरमिशन मिली पता ये चला कि इंडिया की एकॉनमी जो है अब वो फोर प्रिल माइल स्टोन है वो इंडिया वहां पर पहुंच चुका है उसने हासिल कर लिया है